कर लिया होगा, पहुंच गया होगा, सो गया होगा, खरीद लिया होगा, खा लिया होगा, पहुंच गए होते, खा लिया होता, खरीद लिया होता, रहा होगा, खेल रहा होगा, सीख रहे होंगे, जा रहा होगा। ऐसे कई प्रकार के वाक्य होते हैं जो दिखते एक तरीके से हैं लेकिन बनते अलग-अलग तरीके से हैं। sentence का पहचान लगभग एक तरह है, जैसे कि कोई काम कर लिया होगा, कर गया होता, कर रहा होगा। यहाँ पर sentence किस किस सिचुएशन में बनते हैं। कर लिया होगा, यहाँ पर मे हैव के साथ v3 लगाते हैं। sentence किस लिए बनाते हैं, यहाँ पर पास्ट की पॉसिबिलिटी बताया जाता है, मीन्स संभावना बताया जाता है कि कोई काम करने की संभावना है या था या होगा, क्योंकि संभावना तीनों टेंस में आप बना सकते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, वो अपना काम पूरा कर लिया होगा, ये कब की है, पास्ट की है, मतलब प्रेजेंट में बैठे बैठे ये बात कर रहे हैं कि वो अपना काम कर लिया होगा, वो अपना काम पूरा कर लिया होगा, वो अंग्रेजी सीख लिया होगा। तो sentence में आप पास्ट में पॉसिबिलिटी बता रहे हैं, संभावना एक ऐसा कोई काम कर लिया होगा। अब sentence बनेगा कैसे, he may have completed this work. संभावना के लिए आपके पास वर्ड होता है मे, वर्ड होता है माइट। अगर संभावना ज्यादा है तो मे और संभावना कम है तो माइट। अगर यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसमें काम पूरा कर लिया होगा, संभावना कम है, यहाँ पर आप मे के जगह पर माइट प्रयोग कर सकते हैं, नो इशू। वे लोग मैच जीत लिए होंगे, they may have won the match, they may have won the match, वे लोग मैच जीत लिए होंगे। तो इस तरीके से कई प्रकार के sentences होते हैं जो आप बड़े आसानी से बना सकते हैं। रवि ऑफिस पहुंच गया होगा, यहाँ पर देखिए संभावना है कि कोई काम कर गया होगा, तो Ravi may have reached the office. अगर ये sentence नेगेटिव बनेगा तो कैसे होगा, रवि मे नॉट हैव, इस प्रकार से they may not have won the match, he may not have या might not have completed this work. मतलब कि जब भी आप मे हैव प्रयोग करेंगे तो अगर नेगेटिव sentence होगा तो मे नॉट हैव हो जाएगा इस तरीके से। अगर इंटरोगेटिव रहेगा तो ये मे बाहर निकल जाएगा, जैसे कि आप इस तरीके से बोलेंगे मे आई नॉट हैव, ये आई सब्जेक्ट हो गया। कुछ इस तरीके से sentence बनाए जाते हैं, इसका स्ट्रक्चर होता है। अगर ये जानेंगे तो sentence मिस्टेक नहीं होगा।
तुमने मेरा नाम सुना होगा। अब देखिए कैसे बनाएंगे, you may have heard my name, you may have heard my name, तुमने मेरा नाम सुना होगा। ऐसे बोलते हैं ना, तुमने मेरा नाम सुना होगा वहां पर। तो बातचीत करते करते इन सभी sentences का प्रयोग करते हैं और इन सभी में संभावना है, इस वजह से मे या माइट हैव का प्रयोग करते हैं। अगला जो वर्ड है वो है रहा होगा। ये बताता है मे बी के साथ v4। अब may be plus v4 कैसे होगा, रहा होगा। ये sentence में इसमें भी प्रेजेंट कंटिन्यूअस में पॉसिबिलिटी है, मतलब प्रेजेंट में है, कंटिन्यूअस मीन्स वैसा काम जो प्रेजेंट में चल रहा है और उसमें भी संभावना दिख रहा है, इससे वो खेल रहा होगा। जैसे मैं घर में हूँ लेकिन मैं बात कर रहा हूँ रोहन के बारे में कि रोहन कहाँ है, तो रोहन खेल रहा होगा। दैट मीन्स कि मैं खेलते हुए उसे नहीं देख रहा हूँ, संभावना है कि वो खेल रहा होगा क्योंकि रोज इस समय वो खेलने जाता है। तो यहाँ पर खेल रहा होगा प्रेजेंट भी है, कंटिन्यूअस भी है और संभावना भी है, तो वहां पर मे बी के साथ v4 प्रयोग होगा। कैसे, ही मे बी प्लेइंग, वो खेल रहा होगा, इस तरीके से। अब sentence को अगर आप देखते हैं कि sentence फ्यूचर के कंटिन्यूअस टेंस बता रहा है, तो मे बी के जगह पर आप विल बी लगा सकते हैं अगर ये फ्यूचर में आने वाले समय में कोई काम कर रहा होगा तो। अगर नहीं, अगर संभावना है तो मे बी करेक्ट है। मेरा भाई सो रहा होगा, संभावना है। My brother may be sleeping. वे लोग अंग्रेजी सीख रहे होंगे, they may be learning english. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि लर्निंग v4 है, स्लीपिंग v4 है, प्लेइंग v4 है। कुछ इस तरीके से sentences आप बना सकते हैं और डेली बोलचाल में इसका प्रयोग करते हैं। सुमन उससे बात कर रहा होगा, Suman may be talking to him, Suman may be talking to him, Suman उससे बात कर रहा होगा। अगर ये sentence नेगेटिव होगा तो कैसे बनेगा, may not be, may not be, या अगर संभावना अगर कम होगा तो माइट नॉट बी आप लगा सकते हैं। इसके बाद आप v4 लगाएंगे टेंस के अनुसार, तो क्या आप कंटिन्यूअस एक्शन बता रहे हैं तो v4 लगाना पड़ेगा। इस तरीके से आप कई सारे sentences कुछ इस तरीके से आप बना सकते हैं। कभी आप सब्जेक्ट को चेंज करिए कि सब्जेक्ट में I, we, you, they, he, she, it बहुत सारे होते हैं। आप पार्टिकुलर नाम भी ले सकते हैं, किसी वस्तु का, किसी व्यक्ति का, किसी चीजों का आप ले सकते हैं। सब्जेक्ट आप कभी बदलिए, कभी आप वर्ब को बदल दीजिए, ऐसे कई सारे sentences आप बना सकते हैं। कभी आप ऑब्जेक्ट जो आ रहे हैं, जैसे यहाँ पर अंग्रेजी है, यहाँ पर और भी कुछ ला सकते हैं आप, यहाँ पर हिम है तो आप अलग अलग तरीके से बनाइए। तो आप सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट को चेंज कर करके एक टॉपिक पर अगर आप चाहें ना तो एटलीस्ट 20 प्लस sentences आप बना सकते हैं। और आप इमेजिन कीजिए कि 20 प्लस sentences अगर आपके पास एक टॉपिक पर होगा तो on the spot you can speak english because you have more sentences and you are in the habit of making sentences, you are in the habit of speaking English because you have made many types of sentences in English. So you can speak English on the spot whenever you try to speak, whenever you, uh, talk to somebody. Understand like this because it is very easy to get it. It is very easy to make sentences. Just understand the concept and start making sentences like this. You can make, uh, you can think about any topic like, uh, maybe plus v4. It is telling present continuous possibility, and you can think about maybe plus v3. What is the meaning of this? Uh, and maybe plus, uh, other word, you can make sentences. Many types of words you have. Just uh, understand what is happening right now. अब आगे जो देखते हैं वो है कर लिया होता। It is talking about would have plus V three, जो बताएगा कि पास्ट में sentence तो है लेकिन इमेजिनरी sentence है। Imaginary sentence means you are talking about just you are thinking, it is not real, it is unreal and you are thinking only. तो यहाँ पर sentence किससे बनेगा? उसने अपना काम पूरा कर लिया होता। अब sentence किससे बनेगा? He would have completed this work या his work, that means अपना काम। यहाँ पर देखिए पास्ट का sentence तो बेशक है, ये इमेजिन भी कर रहा है। जब आप कल्पना करते हैं और just imagine something, that time you can use would have plus V3 like this meaning. Ravi ने कार खरीद लिया होता तो कैसे बनाएंगे? Ravi would have bought a car. यहाँ पर देखिए bought v3 है, completed v3 है और would have के साथ आ रहा है, मीनिंग है कोई काम कर लिया होता। Just you have to understand, you have to think about this sentence because what is the meaning and what is the real use in daily life. तो ये इस प्रकार से आपको समझना पड़ेगा कि sentence किस तरीके से बन रहे हैं। हम लोग वहां पहुंच गए होते, we would have reached there. We would have reached there, that means हम लोग वहां पहुंच गए होते। तो how to make sentences, just you are talking about, you are thinking and you are making sentences. इसी प्रकार से sentence का मीनिंग कुछ इस तरीके से है। वे लोग अब तक खाना खा लिया होता तो कैसे बनाएंगे? They would have eaten food till now. Till now means अब तक। आप चाहें तो यहाँ पर येट भी लगा सकते हैं, येट का भी मतलब है अब तक और टिल नाउ के भी मतलब है अब तक। Just it is, it's up to you what you can use.
कर लिया होगा, that means must have plus V3, जो बताएगा कि आप कोई काम कर लिया, कर लिए होंगे, जरूर कर लिए होंगे, एम्फेसाइज करके। तो whenever you emphasize on something that means it is used like this. जिससे उसने कुछ जरूर कुछ खाया होगा, जिससे बोलते हैं ना उसने जरूर कुछ खाया होगा, he must have eaten something. जिससे बोलते हैं ना कि अभी 10 बज गए हैं सुबह के और मैं बात कर रहा हूँ कि वो अभी भूखा है, लेकिन किसी ने कहा नहीं उसने जरूर कुछ खाया होगा, तो वहां पर आप Must have के साथ v3 लगा सकते हैं। Just take a topic and take a situation, then you can make sentences and you can understand everything. How to make sentences, what is the meaning of this sentence, this, uh, concept, this structure, this topic, understand like this. रवि उसे जरूर कुछ बताया होगा, तो Ravi must have told him something, तो इसे आप बोल सकते हैं। वे लोग जरूर उससे मिला होगा, तो they must have met him. Met हो, टोल्ड हो, ईटन हो, these all are v3. प्रिया जरूर खाना पकाई होगी, Priya must have cooked food, Priya must have cooked food, Priya जरूर खाना पकाई होगी। You can make sentences like this. Ramesh जरूर पेड़ काटा होगा, तो रमेश जरूर पेड़ काटा होगा, तो Ramesh must have cut the tree, Ramesh must have cut the tree, Ramesh जरूर पेड़ काटा होगा। तो ऐसे ही आप sentences के इस तरह बना सकते हैं कुछ इस तरीके से। So guys, thanks for watching, that's all for today.